हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का study iq academy स्वागत है। आज आपके लिए यहाँ पर rajasthan बोर्ड परीक्षा 2020 से रिलेटेड आपको महत्वपूर्ण जानकारी बताऊंगा। पाँचवीं, आठवीं, दसवीं बोर्ड की जो परीक्षा है, परीक्षा तिथि को लेकर और रिजल्ट को लेकर के यहाँ पर अधिकारी ने बड़ा बयान दिया है, तो उसी बयान को देखेंगे। बिल्कुल आपको प्रूफ के साथ बताऊंगा, दो news के साथ बताऊंगा। दोस्तों महत्वपूर्ण खबर है, आपको बताऊंगा नव भारत टाइम्स और आपके जो न्यूज़पेपर है और भी उनके माध्यम से आपको अभी इस वक्त की बड़ी खबर है इकतीस तारीख की। चलिए जानकारी देख लेते हैं। तो दोस्तों ये आप वेबसाइट देख रहे होंगे, महत्वपूर्ण अपडेट है। आप यहाँ देख सकते हो Nav Bharat time dot Indian time. तो यहाँ पर इसकी महत्वपूर्ण खबर है नव भारत टाइम्स की। तो इसके लिए आप यहाँ पर लेकर के बड़ी खबर क्या है, बोर्ड एग्जाम आई अहम जानकारी, कब परीक्षा कब रिजल्ट, कब परीक्षा कब रिजल्ट जानकारी देखिए। देश भर में थमी हुई बोर्ड परीक्षाओं को लेकर अहम जानकारी सामने आई है। यह जानकारी परीक्षाओं और उनके रिजल्ट की तारीखों के बारे में है, यानी कि देश भर की सभी परीक्षाओं की बात की गई है यहाँ पर, सीबीएसई और RBSE सभी की और अन्य राज्यों की भी। Okay, board exam and result date and time देखिएगा 2020। पूरी दुनिया इस वक्त कोरोना वायरस महामारी से जूझ रही है। भारत में भी मंगलवार को कोरोना से संक्रमित मरीजों का आंकड़ा 1300 से ज़्यादा हो चुका है, यानी कि मंगलवार यानी कि आज की बात कर रहे हैं यहाँ पर। वहीं देश के संक्रमण में से मरने वालों की संख्या 40 पहुँच चुकी, इससे कोई अपन को मतलब नहीं है। ओके, जानकारी अपने लिए कौन सी इंपॉर्टेंट है वो देखते हैं। फरवरी मार्च का महीने शिक्षा के लिहाजे से बेहद अहम होता है। हर बोर्ड की परीक्षाएं चलती है। बीते करीब पंद्रह दिनों के अंदर कोरोना के कारण एक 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 करके सभी राष्ट्र और राज्य बोर्ड्स ने अपनी परीक्षा स्थगित कर दी। अब करोड़ों स्टूडेंट परीक्षाएं वापस से शुरू होने का इंतजार है। परीक्षाएं कब होगी, उनका रिजल्ट कब आएगा, ताकि नए सत्र की तैयारी में जुड़ सके। तो महत्वपूर्ण क्या अपडेट है, चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं। इसके बारे में महत्वपूर्ण जो भी अपडेट है वो आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपके लिए बताई गई है, किसने बताई है वो भी आपको बताऊंगा। ओके, देखिएगा, इस संबंध में एक अहम जानकारी आई है। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री, केंद्रीय मानव विकास मंत्री यहाँ पर जो प्रकाश जावड़ेकर है, उन्होंने जानकारी दी है। देखिएगा यहाँ पर क्या जानकारी दी है। एक वरिष्ठ अधिकारी का कहना है कि सीबीएसई समेत अन्य बोर्ड्स की बची परीक्षाएं मई के मध्य तक खत्म हो पाएगी, फिर इनके नतीजे जून तक घोषित किए जाएंगे। तो यहाँ पर इनके जो नतीजे हैं वो जून तक घोषित किए जाएंगे और इनकी जो परीक्षाएं यह मई के अंत तक खत्म हो पाएगी। तो मई के खत्म तो हो जाएगी, ये इन्होंने कहा है। आगे जानकारी और पढ़िए, ये भी पढ़े, इन सात परीक्षाओं को एप्लीकेशन डेट बढ़ी है, तो इनकी डेट बढ़ गई है। अनुमानतः देख सकते हो, हालात अनुसार अंतिम फैसला संबंधित बोर्ड द्वारा लिया गया है। चौदह अप्रैल तक देश के हालात देखते समय समझने के बाद जाहिर परीक्षा मई तक जाएगी। तो यहाँ पर जो परीक्षा है आपकी मई तक जाएगी, तो मूल्यांकन की प्रक्रिया उसके बाद शुरू की होगी। नतीजे आने जून तक का समय लग जाएगा, लेकिन यह सब इस बात पर निर्भर करता है कि परीक्षाएं चौदह अप्रैल के बाद शुरू हो जाए, तो इनके ऊपर डिपेंड करेगा। इस बीच एनटीए ने भी सात राष्ट्रीय परीक्षाओं के आवेदन की तारीख में बड़ा बदलाव किया है। सभी आवेदन करने की समय सीमा एक महीने तक आगे बढ़ा दी है। तो ये महत्वपूर्ण खबर है। इसके अलावा एक और news में ये खबर आ रही है बोर्ड से संबंधित, वह खबर भी हम देख लेते हैं। तो ये महत्वपूर्ण खबर हो रही है यहाँ पर दैनिक जागरण की, जो कि आप देख सकते हो दैनिक जागरण की खबर है। और इसमें भी कहा गया है कि RBSE tenth twelfth board exam दो हज़ार बीस rajasthan दसवीं बारहवीं बोर्ड की बची परीक्षाओं की तिथियां की घोषणा जल्दी। तो यहाँ पर जल्दी घोषणा होगी, ये इसने भी यहाँ पर जानकारी दी है, महत्वपूर्ण अपडेट है ये, इसकी भी अपडेट आप देख सकते हो यहाँ पर, बिल्कुल इसी की भी अपडेट है जो कि हमने आपको बता दी है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी बची तिथि यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर आपको जो बची तिथियां हैं वो उनका जो टाइम टेबल जारी होगा संबंधित वेबसाइट में आपको जल्दी बता दिया जाएगा। तो ये महत्वपूर्ण खबर थी दो, और इस वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर करिएगा, अच्छी नहीं लगी तो मत करिएगा दोस्तों, मैं साफ कहता हूँ, साफ रहता हूँ। ओके, तो आपको जो भी news है हम सबसे पहले आपको सटीक जानकारी देंगे। यदि अब तक अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। ओके, तो आपको सारी जानकारी हमारे चैनल द्वारा सबसे पहले आपको बताई जाएगी, जैसे जैसे कोई भी जानकारी मिलती है और news के माध्यम से या किसी अधिकारी के बयान के माध्यम से, तो हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। जय हिंद दोस्तों, बेस्ट ऑफ लक। तैयारी करते रहिए अपने एग्जाम की बहुत अच्छे से, क्योंकि आपके पास कुछ एग्जाम बचे हुए हैं, उनकी अच्छी तैयारी कर सकते हो, अच्छी परसेंटेज बना सकते हो, टॉपर बन सकते हो। धन्यवाद दोस्तों।